नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Pralay Ballistic Missiles के बारे में। हाल ही में हमारी defence ministry ने Pralay Ballistic Missiles को खरीदने के लिए अपना अप्रूवल दे दिया है। अब ए एन आई की इस रिपोर्ट को देख सकते हैं। Defence ministry clears proposal to buy Pralay ballistic missiles for Indian army. Indian army के लिए Pralay Ballistic Missiles को खरीदने का जो प्रपोजल था उसे defence ministry ने क्लियर कर दिया है। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि Pralay Ballistic Missile है क्या, जब ये Indian Army के पास आएगी तो कैसे ये काफ़ी बड़ा माइलस्टोन जो है वो Indian Army के लिए बनेगा, कहाँ कहाँ पे इसको स्टेशन किया जाएगा और इससे रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं हम सबको हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment and ecology के तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, Indian Army के जितने भी कॉम्बैट व्हीकल्स हैं या हमारे पास जितने भी इक्विपमेंट्स हैं, एमुनिशंस हैं, उन सारों में अब एक नई एडिशन होने वाली है Pralay Ballistic Missiles की। इसके लिए हमारी defenceaquisitioncouncil मीटिंग ने अपना अप्रूवल दे दिया है। क्या होती है defenceaquisitioncouncil, इसको हम आगे देखेंगे। अभी ये जो अप्रूवल है इसको काफ़ी पाइवोटल डेवलपमेंट माना जा रहा है हमारी Indian Army के लिए। देखिए pralay है क्या? Pralay longest range surface to surface missile है। ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है और लॉन्गेस्ट रेंज मिसाइल है। अब क्योंकि ये लॉन्गेस्ट रेंज है तो सवाल है कि कितनी लॉन्गेस्ट रेंज है भैया, तो इसकी जो रेंज है वो 150 टू 500 किलोमीटर्स है, ये आपने ध्यान रखनी है। तो pralay जो है ये longest range surface to surface missile है और ये कितनी लॉन्गेस्ट है यानी इसकी कितनी रेंज है, 150 टू 500 किलोमीटर्स इसकी रेंज है। अब इसके पास कैपेबिलिटी है कि ये कुछ कन्वेंशनल वार हेड्स को भी कैरी कर सकता है 350 केजी से लेकर 700 केजी तक के वेट के। तो जितने भी कन्वेंशनल वार हेड्स हैं 350 से 700 किलोग्राम तक, उनको भी अपने साथ कैरी कर सकता है और यही इसको काफ़ी डेडली बनाता है क्योंकि ये इसकी काफ़ी डेडली प्यूनिटिव कैपेबिलिटीज़ हैं कि ये अपने साथ 350 केजी से लेकर 700 केजी तक के जो कन्वेंशनल वॉर हेड्स हैं उनको भी कैरी कर सकता है। और इतना ही नहीं, इसके साथ साथ ये high explosive performed fragmentation warhead इसे भी कैरी कर सकता है, पीसीबी पेनिट्रेशन कम ब्लास्ट इसे भी कैरी कर सकता है और आरडीपीएस यानी run away denial penetration submunition इसे भी कैरी कर सकता है। तो ये सारी की सारी चीज़ों को ये कैरी कर सकता है और इसीलिए इसमें कोई शक नहीं है कि जब भी अगर इनकेस युद्ध होता है चाइना या पाकिस्तान के साथ तो जो दुश्मन देशों के क्षेत्र हैं वहाँ पर pralay ढाने के लिए अकेला ही काफ़ी है। शायद इसीलिए इसका नाम pralay रखा गया है। तो एक बार फिर देखो कि इसके पास कैपेबिलिटी है कि ये कन्वेंशनल वॉर हेड्स को कैरी कर सकता है 350 केजी से 700 केजी तक, जो इसको डेडली प्यूनिटिव कैपेबिलिटीज़ देती हैं। High explosive perform fragmentation war heads को कैरी कर सकता है, पीसीबी पेनिट्रेशन कम ब्लास्ट को कैरी कर सकता है, RDPS run away denial penetration submunitions को ये कैरी कर सकता है।
अगर हम इसकी स्पीड की बात करें तो इसकी स्पीड 1 टू 1.6 मैक है। मैक आपने कई बार सुना होगा, मिसाइल्स की जब भी हम बात करते हैं तो उनकी जो स्पीड है उसको मैक में बताया जाता है, उसकी यूनिट जो होती है वो मैक होती है। अब अगर आपको समझना है कि मैक होता क्या है तो देखिए जो मैक स्पीड है ये रेशो होती है एक ऑब्जेक्ट की स्पीड की एक गिवन मीडियम में to the speed of sound in that medium. यानी कि मान लो कि एक ये मीडियम है, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट की एक स्पीड है, मान लो कि ये स्पीड एक्स है और इसी मीडियम में जो स्पीड ऑफ साउंड होगी मान लो कि वो वाई है, तो इन दोनों की जो रेशो होगी उसको हम मैक स्पीड बोलेंगे। एक बार फिर देखो, ratio of an object speed in given medium, एक गिवन मीडियम में एक ऑब्जेक्ट की जो स्पीड होगी to the speed of sound in that medium, उसी मीडियम में जो स्पीड ऑफ साउंड होगी, इन दोनों की जो रेशो होगी उसको हम मैक स्पीड बोलेंगे। अब अगर इस स्टेटमेंट को एक पर्सपेक्टिव देना है अंडरस्टैंडिंग के लिए कि असल में ये मैक स्पीड होगी कितनी, तो देखिए एक मैक होता है one two two five point zero four K M P H, यानी एक हज़ार दो सौ पच्चीस दशमलव ज़ीरो चार किलोमीटर्स पर आवर। तो अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसकी कितनी ज़्यादा स्पीड होगी। One two two five point zero four K M P H ये एक मैक की स्पीड होती है और इसकी स्पीड कितनी है one two one point six Mach. हालांकि भारत के पास या फिर दुनिया के बाकी कई देश हैं, चाइना है, रशिया है, अमेरिका है, इनके पास ऐसी भी बहुत सी बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं जो इससे कई ज़्यादा और स्पीड की हैं। लेकिन अभी क्योंकि हम pralay को डिस्कस कर रहे हैं तो आपने ध्यान रखना है कि जो pralay है इसकी स्पीड वन टू one point six Mach है। अब हम इसकी ट्रेजेक्टरी की बात करें तो ये ट्रेजेक्टरी काफ़ी लो होती है। ट्रेजेक्टरी क्या होती है, मान लो यहाँ से आपने इसको छोड़ा तो ये जो पाथ होगा इसको हम बोलेंगे ट्रेजेक्टरी। तो ये जो ट्रेजेक्टरी होती है ये क्या होती है, काफ़ी लो होती है। अब देखो गाइडेंस सिस्टम की बात करें तो inertial navigation system, inertial navigation system है जो इसको गाइड करेगा, ये इसका गाइडेंस सिस्टम है। मास की बात करें तो 5 टन इसका मास है। अब इसकी खासियत ये है कि ये रास्ते में, माने एक बार आपने उसको छोड़ दिया तो मिड एयर में, हवा में भी ये अपना जो रास्ता है, पाथ है, उसको चेंज कर लेती है और यही एक कैपेबिलिटी इसको काफ़ी डेडली बनाती है, क्योंकि इसकी वजह से इसको ट्रैक कर पाना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। तो दुश्मन के लिए इसको ट्रैक कर पाना काफ़ी डिफ़िकल्ट है। इसीलिए जितने समय में पाकिस्तान या चीनियों को इसके बारे में पता चलेगा उतने समय तक ये उनके क्षेत्रों में pralay जो है वो ढा चुका होगा। मतलब ये मैं आपको समझाने के लिए ऐसी बातें कर रहा हूँ कि ये इतनी डेडली है। और ये क्यों डेडली है, क्योंकि इसके पास एबिलिटी है कि ये मिड एयर, हवा में अपना जो रास्ता है, पाथ है, उसको चेंज कर सकती है, इसलिए इसको ट्रैक कर पाना काफ़ी डिफ़िकल्ट है। इसके साथ साथ देखिए इसके पास एबिलिटी है कि ये इंटरसेप्टर मिसाइल्स को भी डिफीट कर सकती है, तो इसलिए ये काफ़ी डेडली वेपन है Indian Army के लिए। अब मैंने आपको बताया कि defenceministry ने इसके परचेज़ के लिए जो प्रपोजल था उसको अप्रूव कर दिया है। फिर ये किसके लिए होगी, Indian Army के लिए होगी।
अब यहाँ सवाल ये है कि भैया इसको बना कौन रहा है? तो इसको किसने बनाया है? इसको drdo ने बनाया है, defence research and development organisation. तो drdo ने बनाया है pralay Ballisticmissile, जिसको खरीदने के लिए हमारे defenceministry ने अप्रूवल दे दिया है। और ये किसको दिया जाएगा? Indian Army को दिया जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, चाइना और पाकिस्तान ने ऑलरेडी अपने जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं उनको टैक्टिकल पर्पसेस के लिए डिप्लॉय किया है। यही एक कारण है कि भारत भी एलएसी यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में और एलओसी यानी लाइन ऑफ कंट्रोल में अपने जो pralay Ballisticmissiles हैं इनको डिप्लॉय करने वाला है। तो आपसे सवाल पूछा जाएगा कि इंडिया pralaybalisticmissiles को रखेगा कहाँ पे, कहाँ डिप्लॉय करेगा? तो एलएसी में करेगा, एलओसी में करेगा। ये आ गया आपके पास एलएसी, ये आ गया आपके पास एलओसी। एलएसी इंडिया और चाइना के बीच की बाउंड्री लाइन है, एलओसी इंडिया और पाकिस्तान के बीच की बाउंड्री लाइन है। ऑब्वियस बात है, आपको पता ही होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो pralaymissile हैं इनको हमने डिप्लॉय किया है, मतलब आने वाले समय में करेंगे एलएसी में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल और एलओसी में लाइन ऑफ कंट्रोल। अब देखिए, मैंने आपको बताया कि pralaybalisticmissile को खरीदने के लिए defenceaquisitioncouncil ने अप्रूवल दिया है। तो अब सवाल है कि ये defenceaquisitioncouncil है क्या? देखिए, defenceaquisitioncouncil जो है ये हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है defenceministry की। ये डिसाइड करती है नई पॉलिसीज़ और कैपिटल एक्विजिशंस को। कैपिटल एक्विजिशन का मतलब होता है जहाँ पे हमने पैसा खर्च करके कुछ ना कुछ नई चीज़ खरीदनी है, तो ये नई पॉलिसीज़ के ऊपर डिसाइड करता है और कैपिटल एक्विजिशंस के ऊपर डिसाइड करता है। तीन सर्विसेज के लिए, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, और इसके साथ साथ इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए। तो three services, army, navy, air force और इंडियन कोस्ट गार्ड, इनके लिए जो भी नई पॉलिसीज़ बनेंगी, कैपिटल एक्विजिशंस बनेंगी, उनके लिए हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी जो है defenceministry में वो कौन सी है? वो है defenceaquisitioncouncil। Minister of defence जो है वो चेयरमैन होता है इस काउंसिल का। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए इस पॉइंट ऑफ टाइम पर हमारे मिनिस्टर ऑफ defence कौन है। जो भी मिनिस्टर ऑफ defence होगा वो चेयरमैन होगा इस काउंसिल का। अब सवाल है कि इसको कब बनाया गया था? देखिए, इसको करगिल वॉर के बाद बनाया गया था। तो करगिल वॉर 1999 में हुआ था। इसके बाद ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स ने कुछ रिकमेंडेशंस दी जिनको कहा गया reforming the national security system. ये रिकमेंडेशन दी गई 2001 में। इन रिकमेंडेशंस के तहत ये जो हमारी defenceaquisitioncouncil है इसको बनाया गया था। जब भी ज़रूरत होती है तो इनकी मीटिंग होती है और मीटिंग में फिर ये डिसीजन लिए जाते हैं। जैसे इस बार भी ये defenceaquisitioncouncil की मीटिंग हुई, जिस मीटिंग में इनका जो परचेज है उसको अप्रूव किया गया। तो ये बना था ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की रिकमेंडेशंस में reforming the national security system, जो रिकमेंडेशन आई थी 2000।
एक में करगिल वॉर के बाद जो 1999 में हुआ था। ये था दोस्तों इस लेक्चर का एनालिसिस। इसमें हमने हर एक चीज़ को अच्छे से विस्तार से कवर करने का प्रयास किया है। जितने भी इंपॉर्टेंट और रिलेवेंट फैक्ट्स हैं वो सारे मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment, ecology की तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। जीके currentaffairs की ऐसी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।